हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल The Exam helper में। तो दोस्तों फाइनली आपके लिए NVS NVS की जो ऑल पोस्ट निकल कर आ रही है 2022 में, जिसमें जीके जीएस पूछा जाना है, उसके लिए हम हज़ार जीके जीएस क्वेश्चन की सीरीज लेकर आ चुके हैं, जिसके तहत आप लोगों के काफ़ी डिमांड आ रही थी कि सर आप जीके जीएस का कुछ कराइए, जीके जीएस हमसे तैयार नहीं हो रही है, हम पढ़ नहीं पा रहे। तो आपकी डिमांड पर मैं जीके जीएस के क्वेश्चन लेकर आ चुका हूँ, हज़ार क्वेश्चन, जिसके तहत ये पार्ट वन होने वाला है। इसमें हम लगभग 400 या 500 क्वेश्चन जितने भी हो पाएंगे हम उसमें एक वीडियो में करेंगे, और लगभग आपको मैं दो से चार वीडियो के अंदर पूरी जीके जीएस कवर करा दूंगा, जो कि इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं। ज़्यादातर आपको क्वेश्चन हमारी ही वीडियो से मिलने वाले हैं, क्योंकि ये वो क्वेश्चन है जो कि आपके एग्जाम में ज़्यादातर रिपीट किए जाते हैं। दोस्तों पेपर की खोपड़ी में छेद करने वाले प्रश्न होने वाले हैं। दोस्तों दोस्तों NVS की सभी पोस्ट के लिए इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को पूरा और शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा, ठीक है। चलिए दोस्तों, उससे पहले आपको एक चीज़ बता दूं। देखिए मैंने दिन में एक आपको अपडेट दी थी, क्या अपडेट दी थी आप वो वीडियो जाके देख लीजिएगा, कमेंट में आपको उसका लिंक जो है डिस्क्रिप्शन के बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा उसको, जिसमें मैंने बताया था कि आपने किस कितनी पोस्ट पर अगला एग्जाम अप्लाई किया है, एग्जाम सेंटर कहाँ है आपका, सेम सिटी या डिफरेंट, ठीक है, ये सब बताया था, जिससे कि और आपसे ये सब पूछा था मैंने आपको क्या कमेंट करना है, तो आपको आपका एग्जाम नाम कि एग्जाम कौन सी पोस्ट आपने भरी है, डेट, शिफ्ट और सिटी, इस तरीके से डालना था। अगर आपने एक एग्जाम दिया एक, दो दिए हैं दो, तीन एग्जाम का फॉर्म भरा है तो तीनों का आपके बारे में डिटेल देनी है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको वो चीज़ करनी है। तो जाइए उस पर कमेंट कीजिए, उससे एक जो डाटा निकलेगा उससे मैं आपको बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी देने वाला हूँ। तो जाइए और सही सही अपनी जानकारी दीजिए, ठीक है। इसके अलावा देखिए दोस्तों, दोपहर में ही मैंने NVS last 10 days की स्ट्रेटेजी वीडियो डाल दिया है, अगर आपने वो भी नहीं देखा तो जाइए दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजी होने वाली है, पेपर की खोपड़ी में छेद करने वाली जो स्ट्रेटेजी है, ठीक है, स्कोर आपका बूस्ट होने वाला है, ठीक है। सभी पोस्ट के लिए मैंने लगभग आपको करा दिया है, इसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप चैनल पर NVS की जो प्लेलिस्ट है उसमें देख सकते हैं, ठीक है। देखिए इसके मैंने बोला था कि हमारी नेक्स्ट अपकमिंग वीडियो कौन कौन सी होंगी, तो देखिए इतनी सारी बोली थी, जिसमें से पहली आपकी वीडियो मैंने स्टार्ट कर दी है, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट जीके जीएस की, बाकी के मैं धीरे धीरे अपलोड कर दूंगा और ये वाली एक मार्च को आपको मिल जाएगी, ठीक है। चलिए, और कोई भी पर्सनल डाउट है आपका, कोई भी कमेंट पूछना है तो इंस्टा की आईडी पर पूछ सकते हैं। चलिए तो चलिए दोस्तों, अब हम अपने क्वेश्चन स्टार्ट कर लेते हैं बिना देरी के। तो दोस्तों देखिए आपका NVS most important 1000 GK question for all post, ठीक है, सभी पोस्ट के लिए इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। दोस्तों हम क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले आपको एक और चीज़ बता दूं, क्योंकि बहुत ज़्यादा वो इंटरेस्टिंग है, क्योंकि बहुत ज़्यादा उसका खास ऑफर चल रहा है। तो दोस्तों जैसा कि मैं आपको बताता हूं कि आपने अगर मॉक टेस्ट नहीं दे रहे हैं अपने एग्जाम के लिए तो उससे आपको पता नहीं चलता है कि आपके कितने मार्क्स आ रहे हैं, कि आपको कहां पर लाई कर रहे हैं इस समय, आपके मतलब मार्क्स कैसे बढ़ सकते हैं, कितने घट सकते हैं, सब कुछ आपको मॉक टेस्ट से मालूम पड़ता है। और एक्चुअल एग्जाम में जब आप देने जाते हैं तो आपको सेम उसी फीलिंग के फीलिंग आती है और आपको डर भी नहीं लगता है एग्जाम में बैठने समय, और आपके नंबर भी सेम उसी लेवल के आते हैं, 4-5 नंबर का ही डिफरेंस होता है, ठीक है। तो उसके लिए आप टेस्ट बुक के टेस्ट परचेस कर सकते हैं और इस पर अभी खास ऑफर चल रहा है। अगर आप एक साल वाला परचेस करते हैं तो आपको वो 18 मंथ में मिल रहा है, यानी कि 12 मंथ वाला 18 मंथ, यानी कि 6 मंथ एक्स्ट्रा मिल रहा है। प्लस आप एक महिंद्रा की थार जीत सकते हैं दोस्तों, इसमें काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो है ऑफर अभी इसमें चल रहा है, ठीक है।
इसमें देखिए टाइम पीरियड भी है इसका कुछ, तो आप वहाँ पर जाकर देख लीजिएगा। आपको इसका लिंक जो है वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आपको देखिए गोल्डन टिकट है, ठीक है, आपको Coupon code कौन सा डालना है, ये वाला आप Coupon code डाल देंगे तो आपको जो है मैक्सिमम डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा, ठीक है। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इतनी सारी चीज़ आपको मिल जाती है, चार सौ अस्सी प्लस एग्जाम, छत्तीस हज़ार से ज़्यादा मॉक और नौ हज़ार से ज़्यादा पी वाई क्यू, ठीक है। ये वाले इसके प्लान है, आप ले सकते हैं, ठीक है। सभी कुछ इसके अंतर्गत कवर कराया जाता है। NVS की इतनी सारी पोस्ट कवर है, ठीक है। इसके अलावा एसएससी, रेलवे, बैंक एग्जाम, सभी के एग्जाम, मतलब ऑल ओवर इंडिया में जितने एग्जाम होते हैं सभी आपको इसके अंतर्गत कवर होने वाले हैं, ठीक है। आप Coupon code अप्लाई करेंगे तो आपको डिस्काउंट देखने को मिल जाएगा। चलिए अब हम अपना क्वेश्चन स्टार्ट कर लेते हैं, ठीक है। इसका लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाकर आप डायरेक्ट कर सकते हैं। चलिए हमारा पहला प्रश्न है दोस्तों, भगवान बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो जो भगवान बुद्ध हैं उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई थी बोधगया में। अगला प्रश्न है, आर्य समाज की स्थापना किसने की थी? तो आर्य समाज की जो स्थापना है ये की थी स्वामी दयानंद सरस्वती ने, और इन्होंने एक नारा दिया था जिसका नाम था वेदों की ओर लौटो, ठीक है। चलिए दोस्तों, इसका इस वीडियो का आपको जो है पीडीएफ नहीं मिलेगा, आपको ये वीडियो ऐसे ही देखना पड़ेगी। दो से तीन बार अगर आप इसे देख लेते हैं तो आपको ये फैक्ट हमेशा के लिए रट जाएंगे। एग्जाम से पहले जान, जाने जाने से पहले दो दो से तीन बार इस वीडियो को देख लेना। मोस्टली जो क्वेश्चन है आपको यहीं से देखने को मिलने वाले हैं। आपको जैसे ही एक स्लाइड हो जाए आपको इसका स्क्रीनशॉट ले लेना है, ठीक है, और उसे आप रिवाइज भी कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट जो प्रश्न है क्योंकि ज़्यादातर एग्जाम में पूछे जाते हैं, वही प्रश्न मैं आपके लिए लेके आया हूँ। देखिए दोस्तों, तीसरा प्रश्न है, पंजाबी भाषा की लिपि कौन सी है? तो पंजाबी भाषा की जो लिपि है ये है गुरुमुखी लिपि। अगर आपसे पूछ ले कि हिंदी भाषा की लिपि कौन सी है, तो हिंदी भाषा की जो लिपि है वो है आपकी देवनागरी लिपि। कौन सी है? देवनागरी। चलिए अगला है, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम किनारा कौन सा है? तो ये है आपका कन्याकुमारी। ये कहाँ पड़ता है? तो ये पड़ता है आपका तमिलनाडु में, ठीक है, तमिलनाडु में पड़ता है आठ डिग्री चार मिनट पर। चलिए अगला है, भारत में सबसे पहले सूर्य किस राज्य में निकलता है? तो भारत में जो सबसे पहले सूर्य निकलता है वो निकलता है अरुणाचल प्रदेश में। चलिए अगला है, अगला काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी यार एग्जाम में पूछा जाता है कि इंसुलिन का प्रयोग जो है ये किस बीमारी के उपचार में होता है? तो इंसुलिन का जो प्रयोग है ये मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ की जो बीमारी होती है उसके उपचार में होता है। और दोस्तों अगर आपके शरीर में इंसुलिन की कमी हो जाती है तो आपको क्या हो जाता है? डायबिटीज़ हो जाता है। चलिए अगला है, बिहू किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो दोस्तों बिहू जो है ये असम का, असम में मनाए जाने वाला एक प्रसिद्ध त्यौहार है। काफ़ी ज़्यादा दोस्तों एग्जाम में पूछा जाता है, लगभग सौ से भी ज़्यादा बार एग्जाम में पूछा गया, ठीक है। इसके अलावा देखिए असम के कुछ फेमस जो लोकनृत्य, लोकगीत या लोकनृत्य हैं वो है आपका एक भारपेट करके होता है, भारपेट लोकनृत्य होता है। इसके अलावा जो है बगरुम्बा जो होता है, एक ये होता है बगरुम्बा, ठीक है, बगरुम्बा करके, ठीक है। तो दोस्तों आपके जो लोक लोक नृत्य या लोकगीत होते हैं ये NVS में काफ़ी पूछे जाते हैं, तो इनको आपको अच्छे से करके जाना है। चलिए मैंने अपने डिटेल्ड सिलेबस में भी आपको बताया था।
चलिए अगला है, कौन सा विटामिन जो है आंवले में प्रचुर मात्रा में मिलता है? तो जो आपका विटामिन सी होता है ये आपका आंवले में पाया जाता है। जितने भी खट्टे पदार्थ होते हैं उनमें कौन सा विटामिन पाया जाता है? Vitamin C. और दोस्तों इसका रासायनिक नाम आपसे पूछ ले तो वो क्या होता है? वो होता है आपका एस्कॉर्बिक एसिड। कौन सा होता है? एस्कॉर्बिक, ठीक है, एस्कॉर्बिक एसिड। चलिए अगला है दोस्तों, भारत में प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो भारत का जो प्रथम गवर्नर जनरल था वो था विलियम बेंटिक। चलिए अगला है दोस्तों, कागज़ का आविष्कार किस देश में हुआ था? तो जो आपका कागज़ का आविष्कार है ये हुआ था चीन में। चलिए अगला है दोस्तों, गौतम बुद्ध का बचपन का नाम क्या था? तो गौतम बुद्ध के बचपन का जो नाम था वो था सिद्धार्थ। चलिए अगला है, भारत में सशस्त्र बलों का सर्वोच्च सेनापति कौन होता है? भारत में जो सशस्त्र बल होते हैं यानी कि इंडियन आर्मी जो होती है आपकी, ठीक है, इंडियन आर्मी जो होती है आपकी, इसके अलावा जो आपकी नेवी होती है नेवी, इसके अलावा जो आपकी एयरफोर्स होती है एयरफोर्स, इन तीनों का सेनापति कौन होता है? तो वो होते हैं भारत के राष्ट्रपति। और राष्ट्रपति के लिए भारत के संविधान में कौन सा आर्टिकल है? आर्टिकल बावन। चलिए अगला है, रतौंधी किस विटामिन की कमी से होता है? तो विटामिन ए की कमी से होता है आपका रतौंधी। रतौंधी क्या होता है? ये आँख से संबंधित बीमारी है, ठीक है, आँख से दिखना बंद हो जाता है इसमें, ठीक है, आँख से दिखना, रतौंधी से रात अंधी, ठीक है। तो ये किसमें होता है? ये होता है आपका विटामिन ए में। चलिए दोस्तों विटामिन ए से एक एक और होता है कि जो विटामिन ए है किसमें पाया जाता है? तो आपका जो गोल्डन राइस होता है ना, गोल्डन राइस, इसमें कौन सा विटामिन पाया जाता है? विटामिन ए पाया जाता है गोल्डन राइस में, ठीक है, गोल्डन चावल, सुनहरे चावल में। अगला है पोंगल, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों कि जो पोंगल है ये किस राज्य का त्यौहार है? तो जो आपका पोंगल है ये तमिलनाडु का त्यौहार है, ठीक है। अगला है, अगला तो आपको मालूम ही होगा कि गिद्दा और भंगड़ा किस राज्य के लोग रहते हैं? तो पंजाब के हैं, काफ़ी फेमस है। टेलीविज़न का आविष्कार किसने किया था? तो टेलीविज़न का जो आविष्कार है ये जॉनी लॉगी बेयर्ड ने किया था। चलिए अगला है, भारत की पहली महिला शासिका कौन थी? तो जो भारत की पहली महिला शासिका थी वो थी रजिया सुल्तान, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों प्रश्न है रजिया सुल्तान। चलिए अगला है, मछली किसकी सहायता से सांस लेती है? तो मछली जो है ये गलफड़ों की सहायता से सांस लेती है। अगला है, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो दोस्तों ये जो नारा दिया था ये दिया था भगत सिंह ने। दोस्तों अभी इसको लेटेस्ट चेंज कर दिया गया है। ला वैसे इसे जब भी पूछा जाता था तो इसका आंसर होता था भगत सिंह, बट अभी कुछ समय से इसका जो नया आंसर है वो है मौलाना हसरत मोहानी, ठीक है, हजरत मोहानी, ठीक है, हजरत मोहानी। आपको देखिए अगर एग्जाम में देखने को मिलता है, अगर ये दोनों दिखे ना, ये भी और ये भी, तब आपको ये टिक करना है, क्योंकि नारा इन्होंने दिया था, फेमस भगत सिंह ने किया था, ठीक है, तो ये डिफरेंस है, आपको ये ध्यान रखना है। चलिए अगला है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब व कहाँ हुआ था? तो आपका जलियांवाला जो बाग हत्याकांड है ये उन्नीस सौ उन्नीस ईस्वी में हुआ था अमृतसर में। बेसिकली आपसे डेट भी पूछी जाती है अब कि किस डेट में हुआ था, तो तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को हुआ था अमृतसर पंजाब में, बैसाखी के दिन। चलिए अगला है, उन्नीस सौ उनतालीस ईस्वी में कांग्रेस छोड़ने के बाद सुभाष चंद्र बोस ने किस दल की स्थापना की थी? तो उन्नीस सौ उनतालीस में जब सुभाष चंद्र बोस जी ने कांग्रेस छोड़ दी थी तो उसके बाद एक दल बनाया था जिसे बोलते हैं फॉरवर्ड ब्लॉक। ठीक है, आपसे घुमाकर भी पूछ सकता है कि बताइए फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना कब की गई थी, तो उन्नीस सौ उनतालीस में। ठीक है, किसके द्वारा? सुभाष चंद्र बोस। अगला है, पंजाब केसरी किसे कहा जाता है? तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, जो पंजाब केसरी है ये कहा जाता है ला, लाला लाजपत राय को। चलिए अगला है, सांडर्स की हत्या किसने की थी? तो सांडर्स की जो हत्या की थी ये की थी भगत सिंह ने। अगला है, अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति के विद्रोह में किसने अपना बलिदान सबसे पहले दिया था? तो जब अट्ठारह सौ सत्तावन की क्रांति शुरू हुई थी, जो उसमें सबसे पहला बलिदान दिया था ये दिया था मंगल पांडे ने। चलिए दोस्तों, वीडियो अच्छा लग रहा है वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। दोस्तों ये आपके कुल हज़ार प्रश्न होने वाले हैं, जिसके तहत ये पहला आपका वीडियो है, इसमें चार सौ या पाँच सौ जितने भी क्वेश्चन हो पाएंगे मैं करा, करा दूंगा। इसके बाद आपके जो है कंप्यूटर के बारह पार्ट हो चुके हैं, आठ पार्ट और बचे हैं, वो भी मैं वन बाय वन करके आपको अपलोड कर दूंगा, तो वहाँ से आप देख लीजिएगा। ठीक है, चलिए अगला है, भारत की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। जो सरोजिनी नायडू थी ये थी भारत की पहला पहली महिला राज्यपाल। इससे इनके रिगार्डिंग बहुत सारे फेमस जो फैक्ट है मैं बता देता हूँ कि आपसे पूछा जाएगा राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है, तो तेरह फरवरी को राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है। और अंतर्राष्ट्रीय पूछे तो वो आठ मार्च को, बट जो तेरह मार्च तेरह मार्च को मनाया जाता है ये भारत में मनाया जाता है, किसकी याद में? सरोजिनी नायडू की याद में। और इन्हें क्या बोला जाता है? इन्हें बोला जाता है भारत की कोकिला। ठीक है, भारत की कोकिला यानी कि नाइट एंगल ऑफ इंडिया। क्या? नाइट एंगल ऑफ इंडिया। और ये नाइट एंगल ऑफ इंडिया किताब किसने दिया था? तो महात्मा गांधी ने दिया था। किसने? महात्मा गांधी जी ने दिया था। ठीक है, चलिए अगर दोस्तों बात करें, ये हो गई थी भारत की पहली महिला राज्यपाल सरोजिनी नायडू। और ये कौन से राज्य की थी आपसे अगर पूछ ले तो उत्तर प्रदेश की। दोस्तों इनकी कुछ फेमस बुक हैं जैसे कि the broken wing, the gold golden the broken wing हो जाएगा आपका एक, ठीक है, द ब्रोकन विंग, एक हो जाएगा वर्ड ऑफ टाइम, ठीक है, द ब्रोकन विंग, एक हो जाएगा the word of time, the word of time, और एक हो जाएगा द गोल्डन थ्रेशोल्ड, ठीक है, थ्रोस थ्रेशोल्ड, ठीक है। तो तीन बुक इनकी फेमस है। तो दोस्तों इनसे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, इसलिए इनके बारे में मैंने डिटेल में जानकारी दी आपको, तो आपको सभी फैक्ट याद रखना। चलिए अगला है, माउंट एवरेस्ट पर दो बार चढ़ने वाली पहली महिला कौन है? तो दो बार चढ़ी थी, ठीक है, कौन थी? संतोष यादव। चलिए अगर पूछ ले माउंट एवरेस्ट एवरेस्ट पर सबसे पहले कौन चढ़ा था, तो शेरपा तेंजिंग और एडमंड हिलेरी जो जो थे सबसे पहले माउंट एवरेस्ट पर एवरेस्ट पर चढ़ने वाले व्यक्ति थे। चलिए अगला है, ब्रह्म समाज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो ब्रह्म समाज की जो स्थापना है ये की गई थी राजा राम मोहन राय के द्वारा, और आर्य समाज की स्वामी दयानंद सरस्वती द्वारा। चलिए।
अगला है दोस्तों, आपसे एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि राजा राम मोहन राय को राजा की उपाधि किसने दी थी? तो ये दी थी अकबर द्वितीय ने। किसने? अकबर द्वितीय ने, ठीक है, ये याद रखिएगा आप। चलिए अगला है, थोड़ा जूम कर लेते हैं। चलिए अगला है दोस्तों, स्वामी दयानंद सरस्वती का मूल नाम क्या था? तो इनके जो मूल नाम था वो था मूल शंकर, ठीक है। अभी मैंने बताया था आपको कि वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था? दयानंद सरस्वती ने ही दिया था। और मैंने आपको बताया भी था कि जो इन्होंने किस समाज की स्थापना की थी? आर्य समाज की, ठीक है, आर्य समाज। और इनकी एक फेमस बुक है जिसका नाम क्या है? सत्यार्थ प्रकाश। काफ़ी ज़्यादा पूछी जाती है दोस्तों, इतनी बार पूछी गई है आप विश्वास नहीं मानेंगे, 500 से ज़्यादा बार एग्जाम में पूछी गई। कौन सी? सत्यार्थ प्रकाश, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। चलिए अगला है दोस्तों, राम किशन मिशन की स्थापना किसने की थी? तो ये की थी स्वामी विवेकानंद ने। और दोस्तों स्वामी विवेकानंद के जन्मदिवस पर ही 12 जनवरी को जो है, कब? 12 जनवरी को आपका क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय योग दिवस मना, आ, एक सेकंड, 12 जनवरी को ही जो है आपका दोस्तों स्वामी विवेकानंद की रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी। और 12 जनवरी को जो है एवरी ईयर क्या मनाया जाता है? राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है। क्या? राष्ट्रीय युवा दिवस, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला है दोस्तों, वास्को डिगामा जो है भारत कब आया था? तो ये आया था चौदह सौ अंठानवे में। या आपसे ये पूछ ले भारत की खोज किसने की थी? तो वास्को डिगामा ने की थी। कब की थी? चौदह सौ अंठानवे में। चलिए अगला है, वास्को डिगामा कहाँ का रहने वाला था? तो ये रहने वाला था पुर्तगाल का। चलिए अगला है, हवा महल कहाँ स्थित है? तो आपका जो हवा महल है ये स्थित है जयपुर में। चलिए अगला है, सिख धर्म का संस्थापक किस सिख गुरु को माना जाता है? तो जो गुरु नानक थे इनको जो है सिख धर्म का संस्थापक माना जाता है। अगला है, सिखों का प्रमुख त्यौहार कौन सा है? तो जो आपका सिखों का प्रमुख त्यौहार है वो है बैसाखी, ठीक है। चलिए अगला है, लौह पुरुष, काफ़ी इंपॉर्टेंट दोस्तों प्रश्न है लौह पुरुष वाला कि जो लौह पुरुष है किस महापुरुष को कहा जाता है? तो सरदार पटेल को जो है लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है। और विश्व की सबसे ऊंची जो प्रतिमा है वो सरदार पटेल जी की है, जो कि कहाँ है? गुजरात में स्थित है, नर्मदा नदी के किनारे भरूच जिले में, ठीक है, भरूच जिला, ठीक है, भरूच जिला। आपसे नदी पूछी जाती है, नदी कौन सी है? तो नदी हो जाएगी आपकी नर्मदा नदी, ठीक है, नर्मदा नदी। चलिए अगला है दोस्तों, नेताजी किस महापुरुष को कहा जाता है? तो सुभाष चंद्र बोस जो थे इनको कहा जाता है नेताजी। चलिए अगला है, दिल्ली स्थित लाल बहादुर शास्त्री की समाधि का क्या स्थल है? तो जो दिल्ली में लाल बहादुर शास्त्री की जो समाधि स्थल है उसका नाम है विजय घाट। चलिए अगला है, महाभारत के रचयिता कौन है? तो ये थे महर्षि वेदव्यास। और दोस्तों इसके रिगार्डिंग NVS ने एक लास्ट ईयर क्वेश्चन पूछा था कि विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य, ठीक है, विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? तो वो हो जाएगा महाभारत। ये क्वेश्चन लास्ट ईयर NVS ने पूछा था, ठीक है। तो महाभारत के रचयिता कौन है? महर्षि वेदव्यास। चलिए अगला है, अर्थशास्त्र नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो सबको मालूम है ये लिखी है चाणक्य यानी कि कौटिल्य ने अर्थशास्त्र नामक पुस्तक। चलिए अगला है, जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया था? तो ये दिया था लाल बहादुर शास्त्री जी ने, ठीक है। तो जय जवान जय किसान का नारा किसने दिया? लाल बहादुर शास्त्री। इनकी समाधि स्थल कहाँ है? नई दिल्ली में है। क्या नाम है? विजय घाट। चलिए अगला है, संविधान सभा का स्थायी अध्यक्ष कौन था? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे ये संविधान सभा के स्थायी अध्यक्ष थे। अगर आपसे पूछ ले इससे पहले जो अस्थायी अध्यक्ष बनाए गए थे वो कौन थे? तो वो थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा, सच्चिदानंद सिन्हा, ठीक है, सच्चिदानंद सिन्हा। चलिए अगला है, संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो थे ये संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे। चलिए अगला है, विश्व रेड क्रॉस रेड क्रॉस दिवस, काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, वो इतनी बार पूछा गया पता ही नहीं है, ठीक है। विश्व रेड क्रॉस दिवस किस तारीख को मनाया जाता है? तो 8 मई को मनाया जाता है आपका विश्व रेड क्रॉस दिवस, ठीक है। चलिए अगला है, सूर्योदय के देश का, यानी कि सूर्योदय, सूर्योदय का देश के नाम से कौन सा देश प्रसिद्ध है? यानी कि यहाँ पर सूर्य उदय होता है उस देश का नाम क्या है? तो वो है जापान। और सूर्यास्त के नाम से किसे जाना जाता है? सूर्य अस्त के सूर्य अस्त के देश के नाम से, तो वो है आपका ब्रिटेन, यानी कि लंदन, ठीक है, ब्रिटेन। चलिए अगला है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो अभी मैंने बताया था कि राष्ट्रीय महिला दिवस 13 फरवरी को मनाया जाता है, वहीं अंतर्राष्ट्रीय आपका 8 मार्च को मनाया जाता है। चलिए अगला है दोस्तों, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में सबसे छोटा राज्य कौन सा है? तो आपका जो गोवा है ये क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे छोटा राज्य है। वहीं हम बात करें ओणम, ओणम जो है किस राज्य का प्रसिद्ध त्यौहार है? तो काफ़ी ज़्यादा पूछा जाता है दोस्तों, यह है आपका केरल का। ओणम जो है आपका केरल का प्रमुख त्यौहार है। वहीं पोंगल अभी मैंने बताया था आपको, पोंगल कहाँ का है? तो पोंगल आपका हो जाएगा किसका? तमिलनाडु का। और बिहू, बिहू हो जाएगा असम का, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों, आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं बताते जा रहा हूँ साथ साथ, जो कि पता नहीं कितनी बार एग्जाम में रिपीट हुए, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों, भारत का राष्ट्रीय पक्षी कौन सा है? तो सबको मालूम है जो भारत का राष्ट्रीय पक्षी है वो है मोर। चलिए भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव कौन सा है? तो यह है गंगा डॉल्फिन, ठीक है। चलिए अगला है, भारत का राष्ट्रीय फल कौन सा है? तो आम आपका जो है भारत का राष्ट्रीय फल है। भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? सबको मालूम है, कमल। भारत का राष्ट्रीय पेड़ अगर पूछ ले तो ये होता है बरगद। चलिए अगला है, भारत का राष्ट्रीय खेल कौन सा है? तो भारत का जो राष्ट्रीय खेल है वो है हॉकी। चलिए क्रिकेट मत लगाइएगा, भारत का राष्ट्रीय खेल हॉकी है, ठीक है। अगला है, भारत की जो राष्ट्रीय झंडा है इसकी लंबाई और चौड़ाई में अनुपात कितना होता है? ठीक है, यानी कि जो आपका भारत का झंडा होता है इस तरीके से, तो आपसे पूछा है इसकी जो लंबाई और चौड़ाई का अनुपात क्या होता है, ठीक है। तो ये होता है आपका three ratio two, three ratio two, ये होता है लेंथ, लेंथ इंटू विड्थ, ठीक है। अगर आपसे उल्टा करके कभी कभी क्या करता है एग्जामिनेशन उल्टा पूछ लेता है, बताइए चौड़ाई और लंबाई का अनुपात क्या होता है, आपको इसको घुमा देना है, दो अनुपात तीन कर देना है, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा। चलिए अगला है, भारत का राष्ट्रगान किसने लिखा था? तो रविंद्रनाथ टैगोर जो थे इन्होंने भारत का राष्ट्रगान लिखा था। भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? तो वंदे मातरम जो है आपका भारत का राष्ट्रीय गीत है। वहीं राष्ट्रगान कौन सा है आपका? जनगण मन, ठीक है, जनगण मन किसने लिखा? रविन्द्रनाथ टैगोर। और किस भाषा में लिखा था आपसे पूछे तो बांग्ला भाषा में लिखा था, ठीक है, बांग्ला भाषा में लिखा था, जिसका नाम था आमार सोनार बंगला। चलिए अगला है, भारत का राष्ट्रगीत किसने लिखा? ठीक है, राष्ट्रगान तो रविन्द्रनाथ टैगोर जी ने लिख दिया था, ठीक है, राष्ट्रगान। और ये आपका राष्ट्रगीत था ये लिखा था बंकिम चंद्र चटर्जी ने। कौन सा? वंदे मातरम जो लिखा था ये बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। और इसका अगर उल्लेख पूछे कि बताइए जो भारत का राष्ट्रगीत है ये बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा, इसका उल्लेख किस बुक में या उपन्यास मिलता है, तो कौन सा हो गया? एक सेकेंड, तो दोस्तों इनका जो उपन्यास था वो था आनंद मठ, ठीक है, क्या था? आनंद मठ। चलिए अगला है, महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा था? तो महात्मा गांधी जी तो जी जो थे इनको सबसे पहले राष्ट्रपिता की जो उपाधि दी थी वो दी थी नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। और दोस्तों अभी मैंने इनके बारे में फैक्ट बताया था कि जो इन्होंने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी, कब की थी? उन्नीस सौ उनतालीस में। चलिए अगला है, अगला प्रश्न है दोस्तों, हमारा राष्ट्रीय पंचांग कौन सा है? तो शक संवत जो है हमारा राष्ट्रीय पंचांग पंचांग है। चलिए, राष्ट्रगान को गाने की अवधि क्या है? यानी कि जो जनगण मन आप गाते हैं उसकी जो अवधि है वो कितनी है? तो वो है बावन सेकंड। चलिए अगला है, रेडियो एक्टिविटा एक्टिविटी जो रेडियो एक्टिविता एक्टिवता है इसकी खोज किसने की थी? तो ये की थी हेनरी बेक्वेरेल ने, ठीक है, किसकी? रेडियो एक्टिविटी की। अगर आपसे यही क्वेश्चन पूछ ले कि ये हो गई आपकी ये क्रिया होती है रेडियो एक्टिविटी, ठीक है, अगर आपसे पूछ ले कि रेडियम नामक पदार्थ की खोज किसने की, क्या रेडियम नामक पदार्थ की खोज, तो ये की थी मैडम क्यूरी ने, ठीक है, मैडम क्यूरी ने, ठीक है, और इसी के कारण इनकी मृत्यु भी हुई थी, ठीक है। और अगर आपसे पूछ ले कि फिजिक्स में दो बार सॉरी दो बार नोबेल पाने वाली पहली जो महिला है वो कौन है? तो वो है मैडम क्यूरी, ठीक है। चलिए अगला है, पेस मेकर का संबंध शरीर के किस अंग से होता है? तो हृदय से होता है पेस मेकर। पेस मेकर जो है आपका जो है हृदय की धड़कन होती है उसको कंट्रोल करता है, ठीक है। चलिए अगला है, मानव शरीर की किस ग्रंथि को मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो जो आपकी पीयूष ग्रंथि होती है इसे ही हम मास्टर ग्रंथि भी कहते हैं, ठीक है। चलिए अगला है, कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप कौन सा होता है? तो हीरा जो है आपका ये कार्बन का सर्वाधिक शुद्ध रूप होता है। चलिए अगला है, एक्सरे का आविष्कार किसने किया था? तो एक्सरे का आविष्कार जो है ये किया था रॉन्टजन ने, और इनके लिए इन्हें फिजिक्स का जो सबसे पहला नोबेल दिया गया था फिजिक्स में वो इन्हें ही दिया गया था, ठीक है। चलिए अगला है, किस धातु का प्रयोग मानव के द्वारा सबसे पहले किया गया था? तो जो तांबा है इसका प्रयोग मानव के द्वारा सबसे पहले किया गया था। चलिए अगला है, अंतरिक्ष यात्री को बाह्य आकाश कैसा दिखता है? तो अंतरिक्ष यात्री को जो बाह्य आकाश है वो दिखता है काला। चलिए अगला है, दूरबीन का आविष्कार किसने किया था? तो दूरबीन का जो आविष्कार है ये गैलीलियो ने किया था। चलिए अगला क्वेश्चन है, दिल्ली स्थित महात्मा गांधी की समाधि का क्या नाम है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, राजघाट हो जाएगा। राजघाट जो है ये महात्मा गांधी की समाधि का स्थल है। कहाँ स्थित है? नई दिल्ली में। अगर आपसे पूछ ले, इससे पहले मैंने बताया था लाल बहादुर शास्त्री की जो समाधि स्थल है उसका क्या नाम है? उसका है विजय घाट, ठीक है। राजेंद्र प्रसाद की कौन सी है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो कि भारत के राष्ट्रपति थे, महाप्रयाण घाट, ठीक है, महाप्रयाण, ठीक है। चलिए अगला है, भारत में पहली रेल कहाँ से कहाँ तक चली थी? तो भारत में जो पहली रेल है दोस्तों ये चली थी बम्बई से थाने तक, ठीक है। कहाँ से कहाँ तक? बम्बई से थाने तक चली थी। और किस वर्ष चली थी? ये चली थी आपकी अट्ठारह सौ तिरपन में, ठीक है, अट्ठारह सौ तिरपन। चलिए अगला है, भारत में पहली बार मेट्रो रेल सेवा किस नगर में आरंभ की गई थी? तो ये आपकी की गई थी कोलकाता में। और कब की गई थी? सन अट्ठारह सौ उन्नीस सौ चौरासी, ठीक है, उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी आपकी जो मेट्रो सेवा है, ठीक है। चलिए अगला है, भारत में रेल का आरंभ कब हुआ था? तो मैंने अभी बताया अट्ठारह सौ तिरपन में हुआ था। कहाँ से कहाँ तक? बम्बई से थाने के बीच। और अगर दूरी पूछी जाए तो थी चौंतीस किलोमीटर की दूरी चली गई थी इसके द्वारा। चलिए अगला है, प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री कौन थे? स्क्वाड्रन लीडर राकेश शर्मा थे, जो कि उन्नीस सौ चौरासी में प्रथम भारतीय अंतरिक्ष यात्री थे, यानी कि अंतरिक्ष की सैर के लिए गए थे, वो थे राकेश शर्मा, जो कि उन्नीस सौ चौरासी में गए थे, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों। अगला प्रश्न है, भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? भारत की प्रथम महिला मुख्यमंत्री यानी कि सीएम कौन थी? तो ये थी श्रीमती सुचेता कृपलानी। और इससे मैंने मैंने आपको बताया था कि जो गवर्नर थी यानी कि राज्यपाल थी वो कौन थी? तो वो थी आपकी सरोजिनी नायडू, ठीक है। कौन थी? सरोजिनी नायडू। उनके बारे में मैंने फैक्ट बताया था, याद रखिएगा। चलिए अगला है दोस्तों, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये। अगर आप इनको पढ़ के चले आते तो मान के चलिए आपको डायरेक्ट यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन देखने को मिलने वाले हैं, ठीक है। आपको वीडियो पूरा देखना है और ध्यान से देखना है दोस्तों, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये है, ठीक है। और वीडियो अच्छी लग रही है वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। अगला प्रश्न है दोस्तों, हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो हरियाणा के जो पहले मुख्यमंत्री थे ये थे पंडित भगवत दयाल शर्मा। चलिए अगला काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों कि जो संयुक्त राष्ट्र संघ है यानी कि यूएनओ यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई थी? तो दोस्तों ये हुई थी आपकी 24 अक्टूबर 1945 को। कब हुई थी? 24 अक्टूबर 1945 को। अगर आपसे पूछे कि यूनाइटेड नेशन का जो दिवस है ये कब मनाया जाता है, तो ये मनाया जाता है 24 अक्टूबर को, ठीक है, 24 अक्टूबर को, ठीक है। चलिए, और इसका अगर आपसे हेडक्वार्टर पूछे, हेडक्वार्टर का है तो हेडक्वार्टर होगा न्यूयॉर्क में। और इसके मेंबर कंट्री पूछ ले तो हो जाएगी वन नाइन्टी फोर। चलिए अगला है दोस्तों, एक सेकंड दोस्तों, जो मैंने आपको 194 बताया ना कंट्री, वो 193 है, ठीक है, ध्यान रखिएगा 193 है। और लास्ट कंट्री जो थी इसमें जो ऐड हुई थी वो थी दक्षिणी सूडान। कौन सा था? दक्षिणी सूडान। चलिए अगला है, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो अभी मैंने बताया था न्यूयॉर्क में। संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव कौन है? तो ये थे रिगवेली, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र संघ के पहले महासचिव। अगला है, इस समय यानी कि वर्तमान में संयुक्त राष्ट्र संघ के कितने सदस्य हैं? तो मैंने अभी बताया 193 है, जिसमें जो लास्ट है वो है दक्षिणी सूडान। चलिए अगला है दोस्तों, दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है क्योंकि ये इंटरनेशनल हेडक्वार्टर से संबंधित है, वो कि you UN से, यूएन से जो है अक्सर आपको एग्जाम में एक से दो क्वेश्चन देखने को मिलते हैं। चलिए अगला है दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के कितने सदस्य होते हैं? तो दोस्तों संयुक्त राष्ट्र का जो सुरक्षा परिषद यानी कि जो सिक्योरिटी काउंसिल होता है उसके टोटल मेंबर होते हैं पंद्रह, जिसमें से आपके दस होते हैं परमानेंट और सॉरी पाँच होते हैं आपके परमानेंट और दस होते हैं आपके नॉन परमानेंट, यानी कि ये होते हैं स्थायी और जो होते हैं अस्थायी। ठीक है, तो आपसे ये पूछा जाता है। चलिए देखिए अगला है, संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के कितने सदस्य स्थायी होते हैं? तो अभी मैंने बताया था कि पाँच सदस्य जो है आपके स्थायी होते हैं। चलिए अगला है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय कहाँ स्थित है? तो आपका जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है ये द हेग हॉलैंड में स्थित है। कहाँ स्थित है? द हेग हॉलैंड में। चलिए अगला है, संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? तो ये दोस्तों गलत है, अभी वर्तमान में जो है संयुक्त राष्ट्र महासचिव के वो है एंटोनियो गुटेरेस। ठीक है, एंटोनियो एंटोनियो गुटेरेस, ठीक है, गुटेरेस। और दोस्तों ये कहाँ के हैं? आपसे अगर इनकी कंट्री पूछ ले तो ये पुर्तगाल के हैं। ठीक है, पुर्तगाल। चलिए अगला जो प्रश्न है हमारा दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र महासभा में हिंदी में भाषण देने वाले भारतीय कौन थे? तो संयुक्त राष्ट्र सभा में हिंदी में भाषण देने वाले जो भारतीय थे वो थे आपके अटल बिहारी वाजपेयी। चलिए अगला है, संयुक्त राष्ट्र संघ सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य कितने वर्ष के लिए चुने जाते हैं? तो दोस्तों जो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद है इसमें जो अस्थायी सदस्य मैंने आपको बताया था टोटल पंद्रह होते हैं, दस होते हैं नॉन परमानेंट और पाँच होते हैं परमानेंट। जो आपके जो नॉन परमानेंट जो मेंबर होते हैं ये दो वर्ष के लिए आपके लिए चुने जाते हैं। ठीक है, और दोस्तों अभी भारत को इसको 2020 और 21 के लिए चुना गया था दोस्तों, तो ये काफ़ी करंट का मुद्दा है, तो इसलिए ये आने वाला है दोस्तों। ठीक है, चलिए अगला है, संयुक्त राष्ट्र का एक सौ वन नाइन्टी थ्रीवा सदस्य कौन था? तो मैं अभी मैंने बताया दक्षिणी सूडान। अगर आपसे इसकी कैपिटल पूछ ले तो वो होगी सूबा, सूबा। चलिए अगला है, किस विटामिन की कमी से खून का रुकाव बंद नहीं होता है? तो अगर विटामिन के की कमी है आपकी तो आपका खून का थक्का नहीं जमेगा। चलिए अगला है, हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो चौदह सितंबर को आपका राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है। कौन सा? राष्ट्रीय हिंदी दिवस। अगर आपसे इंटरनेशनल हिंदी दिवस पूछ ले तो वो मनाया जाता है दस जनवरी को। ठीक है, चलिए अगला है, संविधान के किस अनुच्छेद के द्वारा हिंदी को राष्ट्रभाषा घोषित किया गया? तो अनुच्छेद 343 के द्वारा जो सब हिंदी है इसको राष्ट्रभाषा घोषित किया गया था। अगला है, ओलंपिक खेलों की एकल स्पर्धा में स्वर्ण पदक जीतने वाली एकमात्र भारतीय कौन है? तो वो थे अभी तक अभिनव बिंद्रा थे। ठीक है, अभिनव बिंद्रा अभी तक थे जिन्हें 2008 में स्वर्ण पदक जीता था। किसमें? शूटिंग में। किसमें जीता था? शूटिंग में। बट अभी 2021 में जो हुए थे उसमें नीरज चोपड़ा जी ने जीता था, जो जो कि आपको मालूम होगा किसने, नीरज चोपड़ा जी ने पूछा था, करंट का क्वेश्चन है, किसमें? भाला फेंक में इन्होंने जीता था, भाला फेंक में। ठीक है, चलिए अगला है दोस्तों, ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों बाद होता है? तो हर चार वर्ष के बाद ओलंपिक खेलों का आयोजन होता है। सन 2016 में ओलंपिक खेल कहाँ खेले गए थे? तो रियो डी जेनेरियो में खेल खेले गए थे सन 2016 के। और 20 के कहाँ खेले गए, जो कि 21 में हुए थे, ये हुए थे टोक्यो। टोक्यो कहाँ है? जापान में। ठीक है, चलिए अगला है अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस, इंपॉर्टेंट है दोस्तों। अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 10 दिसंबर को। 10 दिसंबर को आपका जो है अंतर्राष्ट्रीय मानव अधिकार दिवस मनाया जाता है। चलिए अगला है, हरियाणा की कौन सी नस्ल की भैंस प्रसिद्ध है? तो जो मुर्रा नामक जो भैंस होती है ये हरियाणा की सबसे फेमस भैंस होती है। ठीक है, चलिए अगला है दोस्तों, थोड़ा ऊपर करते हैं इसको। प्रसिद्ध शीतला माता मंदिर कहाँ स्थित है? तो गुड़गांव हरियाणा में स्थित हो जाएगा प्रसिद्ध शीतला माता मंदिर। चलिए अगला है, विशाल हरियाणा पार्टी किसने बनाई थी? तो ये बनाई थी राव बीरेंद्र सिंह ने। चलिए हरियाणा का क्षेत्रफल कितना वर्ग किलोमीटर है? तो चवालीस हज़ार दो सौ बारह वर्ग किलोमीटर। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? अभी बताया मैंने, पंडित भगवत दयाल शर्मा। चलिए अगला है, किस देश की स्थल सीमा सर्वाधिक देशों के साथ लगती है? तो वो है चीन। चीन की जो सीमा है वो अन्य देशों से सर्वाधिक लगती है। चलिए अगला है, बैरोमीटर के पठन में तेजी से गिरावट किस बात का सूचक है? तो बैरोमीटर जो होता है ये वायु दाब के मापने के काम आता है। किसके? वायु दाब के मापने के। ठीक है, तो अगर तेजी से इसमें गिरावट दिखे तो समझ लीजिएगा आपका तूफान आने वाला है। ठीक है, चलिए अगला हम क्वेश्चन कर लेते हैं। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, भारतीय मरुस्थल का क्या नाम है? तो जो भारतीय मरुस्थल है जो कि कहाँ स्थित है? आपके राजस्थान में स्थित है, और जो इसका नाम है वो है आपका थार मरुस्थल। ठीक है, एक ही है भारत का जो है थार। चलिए अगला है, काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य किस राज्य में? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो आपका काजीरंगा राष्ट्रीय अभ्यारण्य है यह है असम में, और यह ये किस लिए फेमस है? एक सींग वाले गेंडे के लिए। चलिए अगला है, पृथ्वी अपनी धुरी पर किस दिशा में घूमती है? तो पश्चिम से पूर्व घूमती है आपकी पृथ्वी। चलिए उज्जैन किस नदी के किनारे बसा है? तो सिप्रा नदी के किनारे बसा हुआ है आपका उज्जैन। निम्न में से कौन सी धातु बिजली की सबसे अधिक सुचालक होती है, यानी कि सबसे अधिक बिजली पकड़ती है? तो वो है आपकी चांदी। चलिए अगला है, गोबर गैस में मुख्य रूप से कौन सी गैस पाई जाती है? तो मीथेन पाई जाती है आपकी गोबर गैस में। चलिए अगला है दोस्तों, स्वतंत्रता मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह किसने कहा था? तो ये कहा था लोकमान्य तिलक ने। चलिए दोस्तों, लोकमान्य तिलक की दो पुस्तक काफ़ी फेमस है, एक तो है केसरी मराठा केसरी है, एक सेकंड दोस्तों, आपकी जो दो पत्रिका फेमस है लोकमान्य तिलक की, वो है एक तो है आपकी केसरी और दूसरी है मराठा, ठीक है, मराठा। और इन्होंने एक बुक भी लिखी थी, काफ़ी फेमस बुक है दोस्तों, जो है गीता रहस्य, गीता रहस्य, जो कि इन्होंने जेल के अंदर लिखी थी, ठीक है, जेल के अंदर, ध्यान रखना। चलिए अगला है, राज्य भाषा के सदस्यों का चुनाव कितनी अवधि के लिए किया जाता है? तो दोस्तों राज्यभाषा के जो सदस्य होते हैं उनका चुनाव छः वर्ष की अवधि के लिए किया जाता है। वहीं लोकसभा के सदस्यों का चुनाव पाँच वर्ष की अवधि के लिए किया जाता है। चलिए, हिंदी भाषा की लिपि अभी मैंने आपको बताया था देवनागरी, और वहीं पंजाब की कौन सी थी? गुरुमुखी। चलिए, हमारी आकाशगंगा का क्या नाम है? तो दुग्ध मेखला या मिल्की वे जो है हमारी जो आकाशगंगा है उसका नाम है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र कौन सा था? तो उदंत मार्तंड जो था आपका, ये हिंदी भाषा का पहला समाचार पत्र था। दोस्तों आपसे ये क्वेश्चन हिंदी में भी पूछा पूछा जा सकता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला दोस्तों है, तुलसीदास कृत रामचरितमानस हिंदी भाषा की किस बोली में लिखी गई थी? तो देखिए यहाँ पर बोला गया कि रामचरित्र जो मानस थी ये तुलसीदास जी ने लिखी थी, ये किस भाषा में लिखी थी? तो ये अवधी भाषा में लिखी गई थी। चलिए अगला है, हरियाणा हरियाणा के राज्य कवि कौन है? तो ये उदय भानु हंस जो है ये हरियाणा के राज्य कवि है। चलिए अगला है, आधुनिक ओलंपिक खेलों की शुरुआत कब और कहाँ से हुई थी? तो आधुनिक ओलंपिक खेलों की जो शुरुआत है ये अट्ठारह सौ छियानवे में हुई थी। कहाँ से? एथेंस से हुई थी, यूनान, ठीक है, यूनान एथेंस से हुई थी अट्ठारह सौ छियानवे में, ठीक है। चलिए अगला है, भारत ने किस खेल में ओलंपिक खेलों में आठ बार स्वर्ण पदक जीता है? तो भारत ने जो है ओलंपिक खेलों में आठ बार स्वर्ण पदक जीता है, वो जीता है हॉकी में। और वहीं अगर बात करें दो हज़ार इक्कीस में कौन सा पदक जीता है, तो ये जीता है अभी ब्रॉन्ज, ठीक है, ब्रॉन्ज। भारत की हॉकी टीम ने किसे हराया था? जर्मनी को हराया था, और ये इकतालीस सालों के बाद जीता था, ठीक है। इतने सारे फैक्ट आपको याद रखना है। चलिए अगला है, भारत ने आखिरी बार हॉकी में स्वर्ण पदक कहाँ और कब जीता था? तो भारत ने जो आखिरी बार हॉकी में स्वर्ण पदक जीता था वो जीता था उन्नीस सौ अस्सी में, मॉस्को में जीता था, और अब जीता है उन्नीस सौ दो हज़ार इक्कीस में। तो कितने साल हो गए? इकतालीस साल हो गए, ठीक है, इकतालीस साल। चलिए अगला है, ओलंपिक खेलों का आयोजन कितने वर्षों के बाद? अभी बताया था चार वर्ष बाद। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो ये आपका हो जाएगा लुसाने, स्विट्जरलैंड में। चलिए सन दो हज़ार बारह में ओलंपिक खेल कहाँ हुए थे? तो ये हुए थे लंदन में। दो हज़ार बारह के कहाँ हुए थे? लंदन में। अगर आपसे पूछ ले सोलह के कहाँ हुए थे तो रियो डी जेनेरियो में। दो हज़ार बीस के कहाँ हुए थे तो टोक्यो में। चौबीस के कहाँ होंगे? फ्रांस में। अट्ठाईस के कहाँ होंगे? लॉस एंजलिस में। सन दो हज़ार बत्तीस के कहाँ होंगे? तो ये होंगे आपके ब्रिस्बेन, ऑस्ट्रेलिया में, ठीक है। सभी मैंने आपको बता दिए, याद कर लीजिएगा। चलिए अगला है, ओलंपिक जो ध्वज होते हैं इसमें कितने गोले होते हैं? तो कुल पाँच गोले होते हैं आपके। ओलंपिक जो ध्वज होता है उसमें कुछ कुल पाँच गोले होते हैं, ठीक है। चलिए अगला है, एक ओलंपिक में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने वाला खिलाड़ी कौन सा है? तो वो है माइकल फेल्प्स। माइकल फेल्प्स के बारे में काफ़ी पूछा जाता है कि माइकल फेल्प्स कौन है, तो ये अमेरिका के तैराक हैं। कौन है? अमेरिका के तैराक, ठीक है। इनका खेल पूछा जाए तो तैराकी करते हैं, ठीक है। सर्वाधिक एक ओलंपिक खेल में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीते हैं इन्होंने, ठीक है। चलिए अगला है, सन 2020 में ओलंपिक खेल कहाँ? तो अभी मैंने बताया टोक्यो जापान में हुई थी सन 2020 के। चलिए अगला है, सन 2012 के ओलंपिक खेलों में कांस्य पदक जीतने वाली साइना नेहवाल का संबंध किससे है? तो साइना नेहवाल जो है बैडमिंटन खेलती है। और अगर आपसे पूछ ले कि पीवी सिंधु क्या खेलती है, तो पीवी सिंधु भी आपकी बैडमिंटन खेलती है। चलिए अगला है दोस्तों, भारत ने ओलंपिक खेलों में पहली बार किस वर्ष में भाग लिया था? यानी कि जो भारत है ये ओलंपिक खेलों में कब शामिल हुआ था? तो सन 1900 में शामिल हुआ था आपका भारत, ठीक है, 1900 में शामिल हुआ था। चलिए अगला है, ओलंपिक खेलों में पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला खिलाड़ी कौन है? तो ये थी कर्णम मल्लेश्वरी। इन्होंने सन 2000 में जो है ब्रॉन्ज मेडल जीता था। ये कहाँ जीता था? सिडनी ओलंपिक, ठीक है, सिडनी ओलंपिक हुए थे 2000 में, उसमें इन्होंने क्या जीता था? ब्रॉन्ज मेडल जीता था, जो कि भारत की तरफ से ओलंपिक खेल में पहली महिला खिलाड़ी थी जिन्होंने पदक जीता था। और इनका संबंध किससे है? तो इनका संबंध जो है वेट लिफ्टिंग यानी कि भारोत्तोलन से हो जाएगा, ठीक है। चलिए पूरे फैक्ट मैंने आपको बता दिए जितने होते थे इनके रिगार्डिंग। चलिए अगला है, बैक टू दी वेदास यानी कि वेदों की ओर लौटो। अभी मैंने बताया जो महर्षि दयानंद यानी कि दयानंद सरस्वती थे, इन्होंने दिया। और इन्होंने किस समाज की स्थापना की थी? आर्य समाज। इनकी बुक का क्या नाम है? सत्यार्थ प्रकाश। चलिए अगला है, प्रसिद्ध झंडा गीत झंडा ऊंचा रहे हमारा की रचना किसने की है? तो ये की थी श्यामलाल गुप्त पार्षद ने। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, पशुओं में मिल्क फीवर की बीमारी जो है किसके कारण होती है? तो कैल्शियम के कारण जो पशु होते हैं उनमें मिल्क फीवर नामक बीमारी हो जाती है, ठीक है, कैल्शियम की कमी के कारण। अगला है, मानव शरीर के किस अंग के द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है? तो मानव शरीर के किस अंग द्वारा यूरिया को रक्त से फिल्टर किया जाता है? तो वो है आपके गुर्दे। गुर्दे यानी कि किडनी जो होती है आपको उसे ही हम बोलते हैं गुर्दे, ठीक है। चलिए इसे ब्रक भी बोल देते हैं कभी कभी, क्या ब्रक। चलिए अगला है, किस एकमात्र भारतीय को अर्थशास्त्र में नोबेल मिला है? तो इकोनॉमिक्स में नोबेल पाने वाले एकमात्र भारतीय कौन है? तो वो है प्रोफेसर अमर्त्य सेन, ठीक है। इन्हें मिला गया था कौन सा? इकोनॉमिक्स का नोबेल पुरस्कार। और किस क्षेत्र में मिला था आपसे ये पूछे तो कल्याणकारी अर्थशास्त्र में। किसके? कल्याणकारी जो अर्थशास्त्र था उसके रिगार्डिंग मिला था, यानी कि वेलफेयर इकोनॉमिक्स में, ठीक है। चलिए अगला है, भारत रत्न उस्ताद बिस्मिल्लाह खां को किस वाद्य यंत्र के वादन में विख्यात रहे थे? तो जो बिस्मिल्लाह खां है ये सहनाई बजाते थे। क्या बजाते थे? सहनाई। चलिए अगला है, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल कौन थे? जो भारत के अंतिम गवर्नर जनरल थे ये थे सी राजगोपालाचारी, अंतिम गवर्नर जनरल, ठीक है। चलिए अगला है, भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण किस देश के सहयोग से किया गया था? तो जो भिलाई इस्पात संयंत्र का निर्माण है ये रूस के सहयोग से किया गया था। अगला है, उत्तरी ध्रुव में भारत के अनुसंधान केंद्र का क्या नाम है? तो जो उत्तरी ध्रुव में भारत का अनुसंधान केंद्र है वो है हिमाद्री। कौन सा हो जाएगा? हिमाद्री। चलिए अगला है दोस्तों, विश्व में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली प्रथम महिला कौन थी? यानी कि जो माउंट एवरेस्ट आपका पहाड़ है इस पर चढ़ने वाली जो आपकी पहली महिला थी वो थी आपकी जापान की जुको तेबई, ठीक है, जापान की थी जुको तेबई। अगर आपसे पूछे प्रथम व्यक्ति कौन थे तो शेरपा तेंजिंग और एडमंड हिलेरी थे। वहीं आपसे पूछ ले किस भारतीय महिला ने दो बार चढ़ाई की है तो वो थी संतोष पाल, ठीक है। चलिए अगला है, पीलिया किस अंग का रोग है? तो पीलिया जो है आपका यकृत या लीवर से संबंधित होता है, यकृत या लीवर से संबंधित होता है आपका पीलिया रोग। अगला है, द्रव सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है, यह कथन किस नियम से संबंधित है? तो पास्कल का नियम जो है ये जो है द्रव सभी दिशाओं में समान दाब पारित करता है, इससे संबंधित है पास्कल का नियम। अगला दोस्तों प्रश्न प्रश्न है, क्लोरोफिल का खनिज घटक क्या है, या फिर क्लोरोफिल से क्लोरोफिल जो है इसमें कौन सी धातु पाई जाती है? तो वो पाई जाती है आपकी मैग्नीशियम, ठीक है। चलिए एलपीजी गैस में क्या होता है, जो आपके घरों में यूज़ होती है एलपीजी गैस, यानी कि लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, तो इसका मुख्य जो इसमें होता है ब्यूटेन होता है। बेसिकली इसमें दो घटक होते हैं, एक होता है आपका प्रोपेन प्लस ब्यूटेन, ठीक है, दो होते हैं, दोनों आपको याद रखना है, ठीक है, प्रोपेन और ब्यूटेन। और इसमें जो गंध आती है वो किसकी आती है, वो आती है आपकी इथाइल मरकैप्टन की, ठीक है, इथाइल मरकैप्टन की जो गंध आती है, ठीक है, जिसे हम सल्फर बोलते हैं, ठीक है, सल्फर इसमें मिलाया जाता है। चलिए अगला है दोस्तों, अगला प्रश्न है हमारा दोस्तों, किसने सर्वप्रथम अशोक के जो अभिलेख थे उनको पढ़ा था? तो जो जेम्स प्रिंसेप थे इन्होंने जो अशोक के अभिलेख मिले थे उनको पढ़ा था, ठीक है। अगला प्रश्न है दोस्तों, किस बौद्ध भिक्षु के प्रभाव में अशोक ने बौद्ध धर्म ग्रहण किया था? तो उपगुप्त नामक एक बौद्ध भिक्षु था, उसके कहने पर जो अशोक थे उन्होंने बौद्ध धर्म को ग्रहण किया था। अगला है, कौन सा मुगल बादशाह अशिक्षित था, यानी कि वो पढ़ा लिखा नहीं था? तो अकबर जो था ये पढ़ा लिखा नहीं था। चलिए अगला है, अमृत शहर की स्थापना किसने की थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो गुरु रामदास जो थे इन्होंने अमृत शहर जो शहर है इसकी स्थापना की थी। अगला है, गदर पार्टी का संस्थापक कौन था? तो जो लाला हरदयाल है और इनके सिंह एक व्यक्ति और थे जिनका नाम है भाकना करके, ठीक है, सोहन सिंह भाकना, सोहन सिंह जो भाकना जी हैं और प्लस लाला जो हरदयाल है, इन दोनों ने मिलकर गदर पार्टी की स्थापना की थी। कहाँ की थी? सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में, सैन फ्रांसिस्को अमेरिका में, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों। चलिए अगला है, सिख इतिहास में लंगर प्रथा किसने शुरू की थी? यानी कि जो लंगर होता है सिखों में आपने गुरुद्वारों में जाके खाया होगा, तो इसकी जो प्रथा की शुरुआत की थी ये की थी गुरु अंगद देव ने। और इन सिख धर्म की स्थापना किसने की थी? गुरु नानक देव ने। चलिए अगला दोस्तों प्रश्न है, सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? सबसे प्राचीन वेद जो है आपका ऋग्वेद है। तो टोटल चार वेद है, ऋग्वेद, सामवेद, यजुर्वेद और अथर्ववेद। और ऋग्वेद, सामवेद और यजुर्वेद जो है इन तीनों को मिलाकर त्रयी कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला है, किस सुल्तान ने अपनी राजधानी दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित की थी? तो जो मोहम्मद बिन तुगलक था, इसने जो अपनी राजधानी है ये दिल्ली से दौलताबाद स्थानांतरित की थी। चलिए अगला है, प्रथम पंचवर्षीय योजना कब प्रारंभ की गई थी? तो ये उन्नीस सौ इक्यावन में प्रारंभ की गई थी प्रथम पंचवर्षीय योजना। और ये किसके मॉडल पर थी? रूस के मॉडल पर। चलिए अगला है, चीनी यात्री हेनसांग ने किस विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था? तो नालंदा विश्वविद्यालय में अध्ययन किया था चीनी यात्री हेनसांग ने। चलिए अगला है, कौन सा रक्त समूह सर्वदाता होता है? यानी कि जो यूनिवर्सल डोनर होता है तो वो कौन सा ब्लड ग्रुप है? तो वो है ओ। दोस्तों जो आपका अगर पूछ ले कि ये सर्वदाता और सर्वग्राही कौन होता है, तो जो आपका सर्वग्राही होता है वो होता है ए बी, ठीक है। ए बी जो है आपका सर्वग्राही होता है और जो सर्वदाता होता है वो होता है आपका ओ, ठीक है। दोस्तों अब इसे जो है थोड़ा डेवलप करके इसे क्वेश्चन पूछा है, डायरेक्ट आपसे नहीं पूछता कि ओ है कि क्या है। तो सर्वदाता जो होता है वो होता है ओ पॉजिटिव। वहीं अगर आपसे पूछे सर्वग्राही, ठीक है, सर्वग्राही कौन सा होता है, तो वो होता है आपका ए बी नेगेटिव, ठीक है, ए बी नेगेटिव होता है, ध्यान रखना ए बी नेगेटिव और ओ प्लस होता है, ये होता है सर्वदाता, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों, मनुष्य के शरीर में कितनी हड्डियाँ होती हैं? तो सबको मालूम है दो सौ छः। सूर्य के प्रकाश से कौन सा विटामिन प्राप्त होता है? तो सबको मालूम है विटामिन डी जो है आपको जो सूर्य का प्रकाश होता है उससे प्राप्त होता है। चलिए अगला है दोस्तों, मादा एनाफिलिस मच्छर के काटने से कौन सा रोग होता है? तो मादा एनाफिलिस मच्छर के काटने से आपको जो है मलेरिया हो जाता है। चलिए अगला है दोस्तों, टेलीफोन का आविष्कार किसने किया था? तो जो अलेक्जेंडर ग्राहम बेल है, इन्होंने टेलीफोन का आविष्कार किया था। दोस्तों हमारा अगला प्रश्न है, प्रकाश की गति कितनी होती है? तो आपकी प्रकाश की जो गति होती है वो तीन लाख किलोमीटर पर सेकंड होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाती है सबसे पहले किसने बताया था? तो ये बताया था कॉपरनिकस ने बताया था कि जो पृथ्वी है ये सूर्य का चक्कर लगाती है। अगला है, प्रकाश वर्ष का संबंध किससे है? तो प्रकाश वर्ष का जो संबंध है ये खगोलीय दूरी से है, ध्यान रखिए खगोलीय दूरी से आपका प्रकाश वर्ष का संबंध। चलिए अगला है, स्वर्ण मंदिर कहाँ स्थित है? तो आपका जो पंजाब का अमृतसर है यहाँ पर स्थित है स्वर्ण मंदिर। चलिए अगला है, चार मीनार कहाँ स्थित है? तो चार मीनार जो है आपका हैदराबाद में स्थित है, ठीक है। कहाँ स्थित है चार मीनार? हैदराबाद में।
कुतुब मीनार कहाँ स्थित है? तो जो आपका कुतुब मीनार है ये स्थित है आपका दिल्ली में। चलिए अगला है दोस्तों, गेटवे ऑफ इंडिया कहाँ स्थित है? तो आपका ये स्थित है मुंबई में। इंडिया गेट कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है आपका नई दिल्ली में। ताजमहल कहाँ स्थित है? ये स्थित है आगरा में। आज़ाद हिंद फौज की स्थापना कहाँ की गई थी? तो ये की गई थी सिंगापुर में। ठीक है, आज़ाद हिंद फौज की जो स्थापना ये सिंगापुर में की गई थी। शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 सितंबर को जो है आपका शिक्षक दिवस मनाया जाता है, डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण की याद में। ठीक है, चलिए अगला है, खेल दिवस कब मनाया जाता है? तो 29 अगस्त को मनाया जाता है। जो ध्यानचंद थे मेजर ध्यानचंद, उनके जन्म दिवस के उपलक्ष्य में जो है आपका खेल दिवस मनाया जाता है 29 अगस्त को। अगला प्रश्न है दोस्तों, किसके जन्म दिवस को खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो अभी मैंने बताया था मेजर ध्यानचंद। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? तो 5 जून को मनाया जाता है। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। दोस्तों आपको जो डे बता रहा हूँ, जब आप कवर करंट अफेयर पढ़ें तो इन डेज की आपको थीम भी करके जाना है, क्योंकि अब एग्जाम में थीम भी पूछी जाने लगी है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। तो विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? 5 जून को। चलिए अगला है, करो या मरो का नारा किसने दिया था? तो ये जो नारा दिया था ये दिया था महात्मा गांधी ने। कब दिया था? जब जो भारत छोड़ो आंदोलन चल रहा था उस समय महात्मा गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था। जय हिंद का नारा किसने दिया था? तो नेताजी जो सुभाष चंद्र बोस थे इन्होंने जय हिंद का नारा दिया था। दिल्ली चलो का नारा ये भी नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने दिया था, दिल्ली चलो। वेदों की ओर लौटो, तो ये तो तीन ही तीन बार रिपीट हो गया, दयानंद सरस्वती ने। इंकलाब जिंदाबाद का नारा तो ये भगत सिंह ने नहीं दिया था, इन्होंने इसे फेमस किया था। दिया किसने था? मौलाना हजरत मोहनी ने। ठीक है, मौलाना हजरत मोहनी ने। ठीक है, ध्यान रखना, मौलाना हजरत मोहनी जो थे इन्होंने इसे दिया था। ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा। चलिए अगला है, तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा किसने दिया? नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने। तो तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, नेताजी सुभाष चंद्र बोस। जय हिंद, नेताजी सुभाष चंद्र बोस। दिल्ली चलो, नेताजी सुभाष चंद्र बोस। ठीक है, चलिए आराम हराम है सबसे फेमस डायलॉग है, यह है जवाहरलाल नेहरू ने दिया था, आराम हराम है। चलिए जय जवान जय किसान, तो अभी मैं पढ़ा के आ चुका हूँ, लाल बहादुर शास्त्री जी ने दिया था। इनकी समाधि स्थल कहाँ है? दिल्ली में। नाम क्या है? विजय घाट। चलिए अगला है, मारो फिरंगी को नारा किसने दिया था? तो ये दिया था मंगल पांडे ने, जो कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में शहीद होने वाले पहले भारतीय थे। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाज हुए कातिल में है। तो ये जो नारा है दोस्तों ये दिया था राम प्रसाद बिस्मिल ने। दोस्तों ये वाला नारा ज़्यादातर लोगों को याद नहीं होता है, तो इसको ध्यान से आप याद करिएगा। सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, ये जो नारा है ये राम प्रसाद बिस्मिल ने दिया था। अगला है, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारत का जो नेपोलियन है ये समुद्रगुप्त को कहा जाता है। अगला है, सती प्रथा के अंत में सबसे अधिक प्रयास किस समाज सुधारक का रहा था? तो सती प्रथा का सबसे पहले अंत की बात करें तो कब हुआ था? अठारह सौ उनतीस में हुआ था। किसने किया था? राजा राम मोहन राय ने। दोस्तों इन्होंने एक समाज की स्थापना की थी जिसका नाम था ब्रह्म समाज। कौन सा था? ब्रह्म समाज। कब की थी? अठारह सौ अट्ठाईस में। और ठीक एक साल बाद अट्ठाईस में, अठारह सौ अट्ठाईस में की थी। एक साल बाद सती प्रथा का अंत किया था इन्होंने अठारह सौ उनतीस में। और राजा राम मोहन राय को जो राजा की उपाधि दी थी किसने दी थी? अकबर द्वितीय ने। चलिए सभी डाउट मैंने आपके क्लियर कर दिए क्वेश्चन के, ठीक है। चलिए अगला है दोस्तों, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो रामकृष्ण मिशन इससे पहले मैं बता चुका हूँ, स्वामी विवेकानंद ने की थी, ठीक है। और 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस जो है इन्हीं के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। अगला है, महात्मा गांधी की जन्म दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? तो 2 अक्टूबर, आपको मालूम होगा 2 अक्टूबर अट्ठारह सौ उनहत्तर को इनका जन्म होता है गुजरात के पोरबंदर शहर में। चलिए अगला है, महात्मा गांधी का पूरा नाम क्या है? तो मोहनदास करमचंद गांधी। गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? तो ये दी थी रविंद्रनाथ टैगोर ने, ठीक है। तो दोस्तों गांधी जी को महात्मा की उपाधि किसने दी थी? रविंद्रनाथ टैगोर ने। और महात्मा गांधी को बापू किस बापू की उपाधि किसने दी थी? सुभाष चंद्र बोस ने। किसने? सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। दोनों क्वेश्चन ध्यान रखिएगा। चलिए अगला है, माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ पुस्तक के लेखक कौन है? तो महात्मा गांधी जी जी की पुस्तक काफ़ी फेमस जो दोस्तों पुस्तक है, ठीक है, माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ। अगला है, भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? तो ये है भारत रत्न, छब्बीस जनवरी को ये दिया जाता है। चलिए अगला है, फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च भारतीय पुरस्कार कौन सा है? तो दादा साहब फाल्के पुरस्कार जो है ये फिल्म के क्षेत्र में दिया जाने वाला सर्वोच्च पुरस्कार है। इसकी स्थापना शायद उन्नीस सौ उनहत्तर में की गई थी, ठीक है। पहला फाल्के पुरस्कार देवी देवी रानी करके कुछ थी, देविका रानी सिंह इस टाइप से नाम था उनका, उनको दिया गया था, ठीक है। चलिए अगला है, भारत का सर्वोच्च वीरता पदक कौन सा है? तो वो है परमवीर चक्र, ठीक है। परमवीर चक्र जो है सर्वोच्च वीरता पदक है। अगला है, भारत का शेक्सपियर किसे कहा जाता है? तो कालिदास जो है इन्हें भारत का शेक्सपियर कहा जाता है, ठीक है, कालिदास को। अगला है, कंप्यूटर का पिता किसे कहा जाता है? तो ये तो आपको मालूम ही होगा, मैंने काफ़ी बार हटा दिया, ठीक है, चार्ल्स बेबेज। अगला है, अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो यूरी गागरिन जो है ये रशिया के थे, जो कि सबसे पहले अंतरिक्ष में जाने वाले व्यक्ति थे। कब गए थे? तो 12 अप्रैल, डेट पूछी जाती है दोस्तों, 12 अप्रैल 1961 को गए थे, ठीक है, 12 अप्रैल 1961 को। इसके उपलक्ष्य में 12 अप्रैल को जो है आपका अंतरिक्ष, मानव अंतरिक्ष उड़ान दिवस मनाया जाता है, ठीक है। तो आपको मैंने दो तीन फैक्ट बता दिए। चलिए अगला है, और भारत की तरफ से कौन गए थे? तो वो गए थे राकेश शर्मा, ठीक है, ये लिखा है अंतरिक्ष में जाने वाले प्रथम भारतीय राकेश शर्मा, ठीक है। कब गए थे? 1984 में। चलिए अगला है, चंद्रमा पर कदम रखने वाले प्रथम व्यक्ति कौन थे? तो ये थे नील आर्मस्ट्रांग थे। कौन थे? नील आर्मस्ट्रांग जो थे ये चंद्रमा पर कदम रखने वाले पहले व्यक्ति थे। कब गए थे? तो 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को, 20 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को गए थे। किस आ, किस कंपनी के? नासा कंपनी की तरफ से गए थे। अपोलो इलेवन, अपोलो इलेवन अंतरिक्ष यान था इनका, और ये अमेरिका का यान था, ठीक है। चलिए, प्रथम भारतीय उपग्रह का नाम क्या है और इसे कब छोड़ा गया था? तो प्रथम भारतीय जो उपग्रह था इसका नाम था आर्यभट्ट। सन 1975 में इसे लॉन्च किया गया था। कहाँ से लॉन्च किया गया था? तो रूस के बैकानूर से इसे लॉन्च किया गया था। चलिए अगला है, संयुक्त राष्ट्र संघ के वर्तमान महासचिव कौन है? तो ये गलत है, मैंने बताया था अभी आपको, एंटोनियो गुटेरस जो है इसके महासचिव है, ठीक है, एंटोनियो गुटेरस। अगला है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस अभी बताया था 8 मार्च को मनाया जाता है। राष्ट्रीय महिला दिवस 13 फरवरी को। घेंघा रोग किसकी कमी से होता है? तो आयोडीन की कमी से होता है आपका घेंघा रोग। चलिए अगला है, कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्रावित करती है? तो अभी मैंने बताया था कि इंसुलिन की कमी से कौन सा रोग होता है, तो आपका मधुमेह यानी कि डायबिटीज़ जो है इंसुलिन की कमी से होता है। और ये कहाँ से स्रावित होता है, कहाँ से निकलता है? तो अग्नाशय से निकलता है। अगर आपको और डीप में पूछेगा तो पूछेगा कि बताइए अग्नाशय की कौन सी कोशिका से निकलता है, तो अग्नाशय की बीटा बीटा कोशिका से निकलता है। कौन सी कोशिका? अग्नाशय की बीटा बीटा कोशिका से, ठीक है। चलिए अगला है, डूरंड कप का संबंध किस खेल से है? तो काफ़ी पूछा जाता है दोस्तों, डूरंड कप का जो संबंध है ये फुटबॉल से है, ठीक है, फुटबॉल। चलिए अगला है, भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? तो भारत का जो सबसे बड़ा बांध है वो है हीराकुंड, और ये कहाँ है? तो ये महानदी पर है। किस पर बना है? महानदी पर बना है। महानदी कहाँ बहती है? उड़ीसा में, ठीक है। तो मैंने दो तीन फैक्ट बता दिए, महानदी पर है, उड़ीसा में है, सबसे बड़ा हीराकुंड है, ठीक है, भारत का। चलिए अगला है, संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भारतीय भाषाओं को मान्यता दी गई है? तो संविधान की जो आठवीं अनुसूची है इसमें 22 भारतीय भाषाओं को मान्यता दी गई है। चलिए अगला है, चीन की मुद्रा कौन सी है? तो युआन, या आपसे रेन मिनबी भी दे सकता है ऑप्शन में, क्या रेन मिनबी, दो दोनों में से कोई एक आए तो लगा देना। रेन मिनबी या युआन जो है चीन की मुद्रा है। और दोस्तों आपको संविधान की जो 12 अनुसूचियां हैं सभी याद होना चाहिए। जैसे कि आठवीं अनुसूची में क्या है, तो भारतीय भाषाओं का उल्लेख है आठवीं अनुसूची में, ठीक है, इस तरीके से। चलिए अगला है, रेड क्रॉस के संस्थापक कौन थे? तो अभी मैंने पढ़ाया था रेड क्रॉस दिवस कब मनाया जाता है? 8 मई को मनाया जाता है, और इसके जो संस्थापक थे वो थे हेनरी डूडेंट। चलिए अगला है, हीमोग्लोबिन की कमी से होने वाला रोग कौन सा है? तो आपका जो एनीमिया है, यानी कि खून की कमी जो है, हीमोग्लोबिन की कमी से होने वाला रोग है एनीमिया। चलिए अगला है, भारत की कोकिला कौन कहलाती है? तो मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया था, जो सरोजिनी नायडू है ये भारत की कोकिला कहलाती हैं। और भारत की कोकिला की उपाधि इन्होंने किसने दी थी? तो महात्मा गांधी जी के द्वारा दी गई थी। और ये उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल थी, या कह लो भारत की पहली महिला राज्यपाल थी उत्तर प्रदेश में, ठीक है। चलिए अगला है, दिल्ली में कुतुब मीनार किसने बनवा किसने बनवाई थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो था इसने दिल्ली में कुतुब मीनार बनवाई थी, ठीक है। और ये किसकी याद में बनवाई थी? तो कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी की याद में बनवाई थी। चलिए अगला है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन है? तो मदन मोहन माल मालवीय जो है, जिन्हें महामना के नाम से भी जाना था, महामना, तो इन्होंने ही बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला दोस्तों क्वेश्चन है कि अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? तो अभी मैंने बताया था जो चाणक्य हैं ये अर्थशास्त्र के लेखक हैं। विवेकानंद स्मारक कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है कन्याकुमारी में आपका विवेकानंद स्मारक। दक्षेस, दक्षेस को हम सार्क के नाम से जानते हैं, यानी कि South Asian Association Regional Corporation, ठीक है। तो इसका जो मुख्यालय ये कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है काठमांडू में, ठीक है। काठमांडू कहाँ पड़ता है? नेपाल में पड़ता है। चलिए अगला है, दक्षेस के कितने सदस्य हैं? तो आठ कंट्री जो है इसके सदस्य हैं, जिसमें भारत भी शामिल है। भारत, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, भूटान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान, ठीक है। तो कुल आठ देश जो है इसमें शामिल है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत की तट रेखा की लंबाई कितनी है? तो अभी मैंने बताया था स्टार्टिंग में जब आपको INDIAN GEOGRAPHY का पहला वीडियो बताया था तो उसमें बताया था पचहत्तर सौ सोलह यह भारत की कुल तट रेखा की लंबाई है। अगर आपसे पूछ ले मुख्य भूमि की कितनी है तो वो है आपकी इकसठ सौ। ये मुख्य भूमि की है, ये टोटल है, ये इसमें अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप भी आ जाते हैं, ठीक है। चलिए अगला है, विश्व में अभ्रक यानी माइका का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है? तो अभ्रक का जो विश्व में सर्वाधिक उत्पादन है ये भारत में होता है। ग्रांड ट्रंक रोड जिसे हम जीटी रोड भी बोलते हैं, जीटी रोड ये किसने बनवाई थी? तो ये बनवाई थी शेरशाह सूरी ने। चलिए अगला है, विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो जो आपका बेरी बेरी है ये विटामिन बी की कमी से होता है। चलिए अगला है, विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो जो आपका स्कर्वी है ये विटामिन सी की कमी से होता है। आंवले में कौन सा विटामिन पाया जाता है? विटामिन सी, और इसका रासायनिक नाम क्या है? तो एस्कॉर्बिक एसिड इसका हो जाएगा, ठीक है। अगला है, दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता? तो आपका विटामिन सी जो है दूध में नहीं होता है, ठीक है। अगला है, विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन डी की कमी से आपका जो है रिकेट्स होता है, जिसे हम सूखा रोग भी बोलते हैं, क्या? सूखा रोग, ठीक है। तो ये विटामिन डी की कमी से होने वाला रोग है। और विटामिन डी किससे प्राप्त होता है? सूर्य की किरणों से। चलिए, किस विटामिन की कमी से खून का थक्का नहीं जमता? तो अभी इससे पहले मैंने बताया था विटामिन के की कमी से, ठीक है। विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? तो विटामिन ई की कमी से जो आपका रोग होता है वो होता है आपका बांझपन, ठीक है, विटामिन ई की कमी से होता है। चलिए अगला है दोस्तों, दोस्तों अगर विटामिन के का रासायनिक नाम आपसे पूछ ले तो वो होता है आपका कैल्सीफेरॉल। वहीं आपसे विटामिन ई का पूछ ले तो वो होता है आपका टोकोफेरॉल, ठीक है। चलिए अगला है, विटामिन सी का रासायनिक नाम क्या है? तो अभी मैंने बताया था एस्कॉर्बिक अम्ल या एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। चलिए, वसा में घुलनशील विटामिन कौन से हैं? तो एडेक करके आपको याद रखना है, एडेक, ठीक है, ए डी ई के, ए डी और ई और के, ये वसा में घुलनशील है। अगर आपसे पूछ रहे जल में कौन से हैं, तो जल में है आपके बी सी, ठीक है, बी सी, बी सी जो है आपके ये जल में घुलनशील विटामिन है, और जो वसा में घुलते हैं वो है ई, ए और ई, ये चार होते हैं बेसिकली एडेक, ठीक है, एडेक आपको याद रखना। चलिए अगला है, साधारण नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो N A C L साधारण नमक का रासायनिक नाम होता है, इसका फुल फॉर्म होता है सोडियम क्लोराइड। चलिए अगला है, हंसाने वाली गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो इसका होता है नाइट्रक नाइट्रस ऑक्साइड, यानी कि N two O, nitrous oxide, ठीक है। चलिए, धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या होता है? तो सोडियम कार्बोनेट जो है आपका धावन सोडा का रासायनिक नाम होता है सोडियम कार्बोनेट। चलिए अगला है, जैसे हम इसका फॉर्मूला होता है N A two C O three, ठीक है, N A two C O three. चलिए अगला है, पीतल किन दो धातुओं का मिश्रण है? तो इसकी फुल फॉर्म होती है ताज। अगर ताजमहल पीतल का बना होता, ठीक है, ताजमहल पीतल का बना होता तो कैसा होता है, ठीक है, तो ताजमहल पीतल का, ठीक है, तो ताज से आपका आ जाएगा दिख रहा तांबा और जस्ता, ठीक है, तो पीतल किससे बना होता है? तांबे और जस्ते से। चलिए अगला है, कैल्सीफेरॉल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो अभी मैंने बताया था विटामिन डी का नाम है कैल्सीफेरॉल। ए का, ए का आपका क्या था? तो ए का जो आपका नाम था दोस्तों, तो दोस्तों जो विटामिन ए का रासायनिक नाम होता है वो होता है आपका रेटिनॉल, ठीक है, रेटिनॉल। विटामिन बी का क्या होता है? तो थायमिन होता है। विटामिन सी का एस्कॉर्बिक एसिड, विटामिन डी का कैल्सीफेरॉल, ई का टोकोफेरॉल, ठीक है। चलिए, नेत्रदान में नेत्र के किस भाग का दान किया जाता है? तो जब आप नेत्रदान करने जाते हैं तो आपके नेत्र का कौन सा भाग दान किया जाता है? तो कॉर्निया किया जाता है। चलिए अगला है, किस विटामिन में कोबाल्ट होता है? तो विटामिन बी बारह जो होता है इसमें कोबाल्ट धातु पाई जाती है, ठीक है। और कोबाल्ट, कोबाल्ट धातु का जो प्रयोग है दोस्तों ये कैंसर के उपचार में किया जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए, कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? तो कोशिका का जो पावर हाउस है ये कहा जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। अगला क्वेश्चन है, लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? तो जो लाल रक्त कणिकाएं यानी कि रेड ब्लड सेल्स जो होती हैं उनका निर्माण हमारे शरीर में अस्थि मज्जा यानी कि बोन मैरो में होता है, ठीक है, जो हड्डी होती है उसके अंदर इस, निर्माण होता है हमारा आरबीसी का, ठीक है। चलिए अगला है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो 28 फरवरी को मनाया जाता है। किसके उपलक्ष्य में? तो डॉक्टर रमन के उपलक्ष्य में ये मनाया जाता है, जिन्होंने रमन प्रभाव की खोज की थी, ठीक है, और उन्हें नोबेल भी मिला था। चलिए, तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को। चलिए अगला है, ब्लड प्रेशर मापने के लिए किस यंत्र का यूज़ किया जाता है? तो स्फिग्नोमैनोमीटर, स्फिग्नोमैनोमीटर जो है ये ब्लड प्रेशर या रक्तचाप भी आपको लिखा आ सकता है। रक्तचाप मापने में किसका यूज़ होता है? तो स्फिग्नोमैनोमीटर, ठीक है। चलिए अगला है, कंप्यूटर की परमानेंट मेमोरी, तो मैंने बताया था रोम होती है रीड ओनली मेमोरी, जी परमानेंट मेमोरी होती है जिसे हम नॉन वोलेटाइल मेमोरी भी बोलते हैं। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, किस अधिवेशन में कांग्रेस उदारवादी और उग्रवादी नामक दो दलों में विभाजित हो गया था? तो 1907 के सूरत अधिवेशन, जिसे हम नरम और गरम दल भी बोलते हैं, ठीक है, नरम दल और गरम दल भी इसे हम बोलते हैं, ठीक है, नरम और गरम दल कब हुआ था? 1907 के सूरत अधिवेशन में। और कब एक हुआ था? तो 1916 के अधिवेशन में, जो कि लखनऊ में हुआ था। और इसकी जो अध्यक्षता की थी ये की थी अंबिका चरण मजूमदार ने, ठीक है। चलिए अगला है तंजौर का बृहदेश्वर मंदिर, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तंजौर का जो बृहदेश्वर मंदिर है ये किसने बनवाया था? ये बनवाया था राजा राम, राजा राज प्रथम चोल ने, ठीक है, चोल शासकों ने बनवाया था, जिसमें राजा राम, राजा राज प्रथम जो थे ये राजा थे उस समय। और ये कहाँ स्थित है? तो ये स्थित है तंजावुर तमिलनाडु में, ध्यान रखिएगा तंजावुर तमिलनाडु। चलिए, मुगल सम्राट अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? तो मुगल सम्राट जो अकबर थे इनका जो जन्म है ये अमरकोट के दुर्ग में हुआ था। कहाँ हुआ था? अमरकोट के दुर्ग में। चलिए अगला है, वर्ष 2014 का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित होगा, यानी हुआ था? तो ये हुआ था ब्राज़ील में। 2018 वाला कहाँ हुआ था? तो ये हुआ था आपका रूस में, ठीक है। अगला है, वर्ष 2014 के कॉमनवेल्थ गेम कहाँ हुए थे? तो ये हुए थे ग्लासगो स्कॉटलैंड में। चलिए अगला है, वर्ष 2015 का क्रिकेट विश्व कप कहाँ आयोजित हुआ था? न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में। और आपसे पूछ लिया अगर 2019 का कहाँ हुआ था? तो इंग्लैंड और वेल्स में हुआ था 2019 वाला। अगला है फ्रेंड्स, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो जो संसद के दोनों संयुक्त सदनों की संयुक्त बैठक होती है उसकी अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। अगर आपसे पूछ ले कि बुलाता कौन है, अध्यक्षता तो लोकसभा अध्यक्ष ही करेगा, बट इसे बुलाता कौन है? तो वो बुलाता है राष्ट्रपति। कौन बुलाता है? राष्ट्रपति जो होता है आपका, जो संसद की दोनों बैठकों को बुलाता है। और अनुच्छेद कौन सा लगता है? जो संयुक्त अधिवेशन होता है इसमें एक अनुच्छेद लगता है, वो होता है आर्टिकल 108, ठीक है, आर्टिकल 108, ठीक है, तो यह ध्यान रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है दोस्तों, भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो गणे गणेश वासुदेव मावलंकर, जिसे हम जीवी मावलंकर भी बोलते हैं, ये भारत के प्रथम लोकसभा के अध्यक्ष थे। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष दर्जा प्राप्त था? तो अनुच्छेद 370 के अंतर्गत जो भारत का जम्मू कश्मीर है इसे विशेष दर्जा प्राप्त था। अब इसे हटा दिया गया है 2019 में, ठीक है। अगला है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसका निर्णय कौन करता है? तो कोई भी विधेयक धन विधेयक है या नहीं इसका निर्णय लोकसभा अध्यक्ष करता है। चलिए अगला है, विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? तो विश्व का जो सबसे बड़ा महाद्वीप है वो आपका एशिया, ठीक है। चलिए अगला है, हैदराबाद किस नदी के किनारे बसा है? काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, काफ़ी बार पूछा जाता है। तो हैदराबाद जो है ये मूसी नदी के किनारे बसा है। उज्जैन किस नदी के? क्षिप्रा, ठीक है। चलिए कानपुर किस नदी के किनारे? तो गंगा नदी के किनारे किनारे बसा, गंगा नदी के किनारे, ठीक है। दिल्ली किस नदी के? तो यमुना नदी के किनारे। चलिए विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो जो मैक्सिको है आपका, ये विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक है और चांदी विद्युत की सबसे बड़ी सुचालक होती है, ठीक है। अगला है, क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? तो जो आपका वेटिकन सिटी है, ये क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश है। स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो स्वेज नहर जो है ये भूमध्य सागर और लाल सागर को जोड़ती है स्वेज नहर। चलिए अगला है, पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो जो आपकी पनामा नहर है ये प्रशांत महासागर और उत्तरी अटलांटिक महासागर को जोड़ती है पनामा नहर। भारत के संघीय क्षेत्र दादरा और नागर हवेली की राजधानी क्या है? तो भारत के जो संघीय क्षेत्र है दादरा और नागर हवेली, इसकी जो राजधानी है वो है सिलवासा, ठीक है। तो सिलवासा इसकी राजधानी हो जाएगी। अगला है, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो राजस्थान जो है ये क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य है। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? तो 22 अप्रैल को जो है पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है दोस्तों, का, काफ़ी बार पूछा जाता है। अगला है, फूलों की घाटी किस राज्य में है? तो फूलों की जो घाटी है ये उत्तराखंड में है, ठीक है। वहीं आपसे पूछ लिया शांत घाटी का है, शांत घाटी तो यह है केरल में, ठीक है। वहीं बोल सिलिकॉन वैली का, सिलिकॉन घाटी का है तो बेंगलुरु में, ठीक है। चलिए, वर्ष 2011 में नवनिर्मित राष्ट्र यानी दक्षिणी सूडान की राजधानी कौन सी है? तो यह है जुबा, जो कि आपका यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन का वन नाइन्टी थर्ड मेंबर है, लास्ट मेंबर है। इसे 2011 में नया राष्ट्र बना था ये सूडान से अलग होकर, ठीक है। योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो जो योजना आयोग का अध्यक्ष होता है ये होते हैं प्रधानमंत्री, ठीक है। तो वर्तमान में कौन है? नरेंद्र मोदी, ठीक है। आईने अकबरी का लेखक कौन था? तो आईने अकबरी के जो लेखक हैं वो थे अबुल फजल, ठीक है। तो अबुल फजल के द्वारा आईने अकबरी लिखी गई थी। और दोस्तों योजना आयोग के जो उपाध्यक्ष है वो कौन है? तो वो है राजीव कुमार। कौन है? राजीव कुमार। और सीईओ कौन है? सीईओ तो यह है अमिताभ कांत। कौन हो जाएंगे? अमिताभ कांत, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए अगला है, होपमैन कप किस खेल से संबंधित है? तो होपमैन जो कप है ये आपका टेनिस से संबंधित है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, होपमैन कप। चलिए, देश बंधु के नाम से कौन जाने जाने जाते हैं? तो जो चितरंजन दास हैं ये देश बंधु के नाम से जाने जाते हैं, चितरंजन दास। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। अगला प्रश्न है, अशोक चक्र में कितनी तीलियाँ होती हैं? तो 24 तीलियाँ होती हैं अशोक चक्र में। भारत में सबसे पहली फिल्म कौन सी बनी थी? तो ये बनी थी राजा हरिश्चंद्र, जो कि एक मूक फिल्म थी, इसमें साउंड वगैरह कुछ नहीं था, ठीक है। चलिए, और पहली बोलती फिल्म आपसे पूछ ले, बोलती फिल्म, बोलती फिल्म तो वो थी आलम आरा, आलम आरा, ठीक है, आलम आरा। अगली है, सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है? तो स्टेपीज होती है, जो कि कान में पाई जाती है। सबसे छोटी हड्डी होती है मानव के शरीर की स्टेपीज कान में। सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? फीमर, जो कि जांघ की हड्डी होती है। मानव शरीर में पेशियाँ कितनी होती हैं? तो छः सौ उनतालीस जो है मानव शरीर में पेशियाँ होती हैं, छः सौ उनतालीस। अगला है आरबीसी का जीवन काल कितना होता है? तो एक सौ बीस दिन होता है आपका रेड ब्लड ब्लड सेल्स यानी कि आरबीसी का जीवन काल। और ये कहाँ बनता है? तो अस्थि मज्जा में बनता है, यानी कि बोन मैरो में, ठीक है। चलिए अगला है जंग लगने से बचाने के लिए लोहे पर जस्ते की परत चढ़ाई जाती है, तो इस क्रिया को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं जस्तीकरण या गैल्वनीकरण या गैल्वेन गैल्वेनाइजेशन, ठीक है। तो तीनों एक ही नाम है। चलिए अगला है मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का क्या नाम है? तो ये है यकृत, ठीक है। तो मानव शरीर की जो सबसे बड़ी ग्रंथि है इसका नाम है यकृत, जिसे हम लीवर भी बोलते हैं, लीवर। अगला है भारत का प्रथम तेल शोधन संयंत्र कहाँ लगा था? तो ये था डिगबोई, असम में। अगला है यूनेस्को के द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए जाता है? तो ये दिया जाता है साइंस के क्षेत्र में, जो कि यूनेस्को के द्वारा दिया जाता है। अगला है हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? तो कुली कुतुब शाह के द्वारा करवाया गया था हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण। चलिए अगला है कांग्रेस के द्वारा पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव कब और कहाँ पारित किया गया था? तो कांग्रेस के द्वारा जो पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव है ये सन उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में प्रस्ताव किया गया था, ठीक है। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? जवाहरलाल नेहरू ने, जवाहरलाल नेहरू ने, ठीक है। तो आपसे पूछ ले कि पूर्ण स्वराज्य की मांग, पूर्ण स्वराज की मांग कांग्रेस ने कब रखी थी? तो उन्नीस सौ उनतीस के अधिवेशन में लाहौर में हुआ था, जवाहरलाल नेहरू ने अध्यक्षता की थी, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगला है श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? तो दुग्ध उत्पादन से होता है श्वेत क्रांति का संबंध। भारत का सबसे पुराना चालू रेल इंजन कौन सा था? तो ये था फेरी क्वीन, ठीक है, कौन सा है? Fairy queen. भारत में आपातकाल की प्रथम घोषणा कब की गई थी? तो ये की गई थी चीनी आक्रमण के समय उन्नीस सौ बासठ में, ठीक है। तो भारत में सबसे पहले जो राष्ट्रीय आपातकाल लगा था ये लगा था उन्नीस सौ बासठ में चीनी युद्ध के समय। अगला है भारत में भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो ये है आंध्र प्रदेश, जो कि भाषाई आधार पर गठित भारत का पहला राज्य है। अगला है भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कौन था? जो भारत पर हमला किया था वो पहला मुस्लिम आक्रमण आक्रमणकारी कौन था? तो वो था मोहम्मद बिन कासिम। कब किया था? सात सौ बारह ईस्वी में, ठीक है, सात सौ बारह ईस्वी में इसने आक्रमण किया था। सेल्यूकस का राजदूत जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था वो कौन था? तो वो था मेगा मेगस्थनीज, ठीक है। तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आने वाला जो राजदूत था वो था मेगस्थनीज, जो कि सेल्यूकस निकेटर निकेटस का राज, राजदूत था। अगला है श्रीलंका का पुराना नाम क्या था? तो ये था सिलोन, जिसे हम पूर्व का मोती भी कहते हैं। क्या कहते हैं? पूर्व का मोती, ठीक है, पूर्व का मोती भी कहते हैं, या हिंद सागर, हिंद महासागर का मोती भी इसे ही बोलते हैं। तो श्रीलंका का पुराना नाम क्या था? सिलोन। विटामिन्स की खोज किसने की थी? तो फंक ने की थी। किसने? फंक ने की थी।
अगला दोस्तों प्रश्न है, स्टेनलेस स्टील किसकी मिश्र धातु होती है? तो आयरन, निकल और क्रोमियम की जो है धातु होती है आपकी स्टेनलेस स्टील, ठीक है, आयरन, निकल और क्रोमियम की। अगला है दोस्तों, कांसा किस मिश्र धातु से बना होता है? तो ये बना होता है कॉपर तथा टिन से। तो दोस्तों कांसा किससे बना होता है? तो कॉपर तथा टिन से बना होता है कांसा। स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में हुए प्रथम विश्व धर्म जो सम्मेलन था उसको संबोधित कब किया था? तो ये किया था अट्ठारह सौ तिरानवे में। तो स्वामी विवेकानंद जी ने शिकागो में हुए विश्व धर्म सम्मेलन को अठारह सौ तिरानवे में संबोधित किया था। चलिए अगला है, जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ था? तो अभी मैंने बताया था तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को पंजाब के अमृतसर में हुआ था, ठीक है, पर पंजाब के अमृतसर में। पृथ्वी पर उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होता है? तो ये हमारी पृथ्वी होती है और ये होता है उत्तरी गोलार्ध ऊपर वाला। तो इसमें जो सबसे बड़ा दिन होता है वो होता है इक्कीस जून को, ठीक है, इक्कीस जून को। चलिए अगला है, महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? तो ये दिया था सारनाथ के ऋषिपत्तनम में, ठीक है। सारनाथ कहाँ पड़ता है? बिहार में। अगला है, साइमन कमीशन के बहिष्कार के दौरान लाठी चार्ज से किस नेता की मृत्यु हुई थी? तो दोस्तों साइमन कमीशन जो है ये कब भारत आया था? उन्नीस सौ सत्ताईस में भारत आया था। जब इसका बहिष्कार किया जा रहा था दोस्तों तो लाठी चार्ज के दौरान लाला लाजपत राय की जो है मृत्यु हो गई थी और इन्हें ही किसके नाम से जाना जाता है? पंजाब केसरी के नाम से जाना जाता है, ठीक है। चलिए अगला है, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर, तो ये तो मैंने बता रखा है सिद्धार्थ है। गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ में है? तो ये ऋग्वेद में है, जो कि जो वेद थे हमारे सबसे पुराना वेद है उसमें, ठीक है, गायत्री मंत्र का। अगर मंडल पूछ ले तो तीसरे मंडल में है, ठीक है, तीसरे मंडल में है गायत्री मंत्र। चलिए अगला है, और ये किसे समर्पित है? तो सूर्य देवता को। अगला है, मानव शरीर में पाचन क्रिया अधिक अधिकतर किस अंग में संपन्न होती है? तो ये होती है छोटी आंत में, ठीक है। तो मानव शरीर में जो पाचन क्रिया है ये छोटी आंत में संपन्न होती है। अगला है, आनुवांशिकता के नियमों को किसने प्रतिपादित किया था? तो ग्रेगर मेंडल ने किया था आनुवांशिक आनुवांशिकता के नियमों को, इन्हें आनुवांशिकी का फादर कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला है, मानव द्वारा सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया गया था? तो मानव के द्वारा तांबे का किया गया था। बॉल पेन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये पृष्ठीय तनाव के सिद्धांत पर कार्य करता है आपका बॉल पेन, ठीक है। और जो बारिश की जो बूंद होती है आपकी, जो गोलाकार होती है, वो पृष्ठीय तनाव के कारण ही होती है, ठीक है। रेशम के कीड़े किस वृक्ष की कोमल पत्तियों पत्तियों पर पाले जाते हैं? तो जो रेशम के कीड़े हैं ये सहतूत के वृक्ष पर पाए जाते हैं, ठीक है। कौन से? सहतूत का वृक्ष। चलिए अगला है, राजस्थान में खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो ये तांबे की खान है, ठीक है। राजस्थान में जो खेतड़ी है ये तांबे की खान के लिए प्रसिद्ध है। चलिए दोस्तों, हमारे यहाँ 300 प्रश्न कंप्लीट हो चुके हैं। बाकी इसके आगे की पार्ट में टोटल हज़ार प्रश्न क्वेश्चन होने वाले हैं। बाकी बाकी आगे के पार्ट आपको जल्द ही एक से दो दिन में मिल जाएंगे। तब अभी अभी तक के लिए हम इतना ही रखते हैं क्योंकि वीडियो फिर काफ़ी बड़ा हो जाएगा। दोस्तों इस वीडियो को आप दो से तीन बार रट लेंगे तो यहीं से आपको ज़्यादातर जो क्वेश्चन है वो देखने को मिलने वाले हैं। चलिए दोस्तों, बाकी मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।